पुराने लोग ताज़ा और ठंडा पानी पीने के लिए मिट्टी के घड़े का इस्तेमाल करते थे, लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आती गई, लोग अब फ्रिज का पानी पीना शुरू कर दिया गया है। फ्रिज में रखने से पानी तो बहुत ठंडा हो जाता है, लेकिन यह आपकी सेहत के लिए बेहद नुकसानदायक होता है। matke ka pani जज ना नुकसान देता है, उतना ही आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद भी होता है। जिन लोगों को भी अपच की समस्या है, जिनका खाना ठीक से पचता नहीं है, उन्हें कोरे मटके का पानी ज़रूर पीना चाहिए। गर्मी के समय में घड़े का पानी पीने से किसी तरह की थकान या शारीरिक पीड़ा नहीं होती। इस पानी का सेवन करने से सिर दर्द की प्रॉब्लम से भी राहत मिलती है। घड़े का पानी का सेवन हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, पर अस्थमा के पेशेंट्स को घड़े का पानी नहीं पीना चाहिए। मटके का पानी प्राकृतिक तौर पर ठंडा होता है, जबकि फ्रिज का पानी इलेक्ट्रिसिटी की मदद से ठंडा होता है। एक बड़ा फ़ायदा यह भी है कि इसमें बिजली की बचत भी होती है और मटके बनाने वाले को लाभ भी होगा। प्रेग्नेंट महिलाएँ अगर फ्रिज का पानी पीती हैं तो उससे उनके होने वाले बेबी की सेहत पर बुरा असर पड़ता है, इसलिए जगह पर वह घड़े का पानी पीती हैं तो उन्हें राहत भी मिलती है। फ्रिज से निकला हुआ ठंडा पानी पीने से कई बार गला ख़राब हो जाता है, लेकिन घड़े के पानी पीने से गले की कोशिकाएँ बहुत कम सिकुड़ती हैं। इसलिए आप भी कोशिश करें कि गर्मियों में हमेशा घड़े का पानी ही पिएं। ऐसी और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।